Hyundai Venue Facelift स्वागत है आप सबका एक और नए फ्रेश एपिसोड में आज का हमारा टॉपिक है था Hyundai Venue Facelift ड्राइव रिवीव आफ दे डीजल मैनूल वेरियंट देखो डीजल हर जगा नहीं मिलता ये वेरियंट बहुत सारे सेग्मेंट में बहुत सारी गाड़ियों में इस सेग्मेंट में अगर बात करो तो नहीं है लेकिन Hyundai Venue में आपको प्रवाइट किया जाता है और एक बहतरीन इंजन है ये डीजल इंजन जो है ना क्रेटा, सेल्टो, सॉनिट इसमें तीन-चार और गाड़ियों में भी यूज किया जाता है क्यों ना किया जाए बिकोज रिफाइन बहुत है लेकिन क्या Hyundai Venue फेसलिफ्ट के साथ सिर्व रिफाइनमेंट ही बहुत होती है नहीं, माइलेज, पावर उसके साथ-साथ इसकी परफॉर्मेंस, NVH लेवल, सब कुछ हम डिटेल में डिस्कस करने वाले है तो वीडियो का एंट तक जरूर देख लें और इस तरह की वीडियो के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लिए चलिए शुरू करते हैं अब हुटे वेणियो के चेंजिस के अगर मैं बात करो तो नए में आपको डेफिनिल्ली एलेडी प्रोजेक्टर है लैंप्स ओफर किये जाते है पहले हैलोजन ते हैलोजन आपको यहाँ पर कॉनिंग लैंप्स ओफर किये जाएंगे फॉग लैंप्स नहीं है यहाँ पर LED DRL और यह इंडिकेटर का काम करते है ध्यान रखें कि यह लाइट कुछ भी नहीं है जो फ्रंट ओवरोल इसका लुक है थोड़ा अग्रेसिव हो गया है पहले से जादा पहले थोड़ा क्यूट लुक थी अब अग्रेसिव लुक डेफिनिली हर किसी को अच्छी लगती है Hyundai Venue में आपको total 7 color options मिल जाती है और यह dual tone के option भी है जहाँ और sunroof के साथ ही क्या blend होती है मज़ा आ जाता है roof rails आपको बहुत पहरे offer किया जाते है black dot elements आपको ORVM के ओपर भी देखने को मिलेंगे हो गई है नए alloy wheels भी आपको यहां पर offer किया जाते है और बहुत सारे ऐसे features है जो नहीं है यहां पर मैं list out आपके लिए कर लेता हूँ because this is not a walk around video this is this was a complete drive review तो फिर लेकिन बताना जुरूर ही कि तो यहां पर सारे नए बले features आपके लिए लिस्ट आउट कर देता हूँ सबसे पहले होती है performance अब डीजल इंजन है तो आपको दो ही चीजी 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 पर्फॉर्मेंस और माइलेज तो सबसे पहले बात कर लेते है इसकी performance के बारे में सबसे चीजी इसकी यह है कि बहुत ही रिलाइबल इंजन है यह बहुत सारे आपको वेरियंट के साथ बहुत सारी गाडियों के साथ इसको उफर किया जाता है क्यों क्योंकि इसकी पावर भी बहुत अच्छी है 100 PS of power थोरह डी-tune किया गया इसको 100 PS of power with 240 Nm of torque आपको इस segment में जो यह 1.5 यूज किया जा रहा है वहां पर offer किया जाता है Interestingly, torque है उसका band बहुत अच्छा है और आपको अच्छी खासी torquey-ness यहां पर मिल जाती है और चलाने में fun-to-drive element पूरा लगेगा No doubt, जो fun-to-drive element जादा है वो आपको मिलेगा in the turbo DCT लेकिन डीजल में भी ऐससे चैसा हम नहीं कह सकते कि बहुत कोई कमी है यह अच्छी power नहीं मिलती है हमेशा यह engine torquey nature के साथ आपको पावर देने के लिए ready रहता है Which is a great great thing इस engine की सबसे चीज मुझे यही लगती है Now if we move on to the steering wheel of this vehicle, काफी balanced, काफी light भी आपको यहां पर offer किया जाता है, ज्यादा heavy आपको मैसूस नहीं होगा steering इसका, तो उसका benefit मेरे को यह मिल जाता है, कि cities में भी confidence मुझे मिलता है, turning अगरा में, highways पे अपको stability तो एड होती ही है आपको confidence पी add होता है, जब आप high speeds पे रोते है तो थोड़ा way up हो जाता है, यानि की weight बढ़ जाता है highways पे भी मुझे यह जो steering है, वो काफी बड़िया feedback प्रोवाइट कर देता है suspension wise आपको काफी कुषणी suspension यहां पर मिल जाती है, cities में काफी comfortable ride देती है, और highways ठीक ठाक stability आपको मिल जाती है बहुत जादा नहीं है, विकाज हाई speed पे थोड़ा साफ्टर साइड पे suspension रहती है और body roll थोड़ा सापको मैसूस होगा, लेकिन cities में pot holes हो, खड़े हो, यहां speed breakers हो, तो आपको जादा दिक्कत नहीं हाती है because काफी smooth आपको यहां पर ride मिल जाती है, braking wise आपको front में तो proper आपको disc brakes मिल जाती है लेकिन rear side में आपको disc brakes की कमी जो है, वो थोड़ी सी महसूस होगी for sure, उसमें कीस तरह को कोई शक नहीं है और आपको यह भी बताना चाहूंगा कि safety features में वेकल stability management, electronic stability control, इस तरह के features ABS EBD of course, वो सब तो offer किये ही है लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि rear में disc brake होती, तो जादा अच्छा लगता, customers को भी और मुझे भी शली आप इसके NVH levels के बारे में बात करते है, noise, vibration, harshness जो है, वो भी आपको ठीक मिल जाती, vibrations थोड़ी सी diesel engine में है लेकिन harshness बिल्कुल भी नहीं है, और noise भी comparatively बहुत जादा नहीं है, तो NVH is really really good, आपको शिकायत नहीं होगी, आपको एक बढ़िया, एक रिफाइंड इंजन वेला, एक आपको बढ़िया experience जो है, वो offer किया जाता है, इस engine के साथ, अगर आप इसे petrol natural respirators compare करेंगे, तो वैस आपको बढ़िया experience देखने को मिल जाता है, लेकिन ब्रेकिंग में आपको confidence मिलेगा, ऐसी बात नहीं है, आपको confidence वहाँ offer नहीं किया जाता, बाइट अच्छी है, लेकिन और strong जो है, और grip है, वो better हो सकती थी, अब हम भात करते इसकी visibility के बारे में, तो left side, right side आपको राम से बोनट जो नजर आता है, SUV बला स्टैंस है, वो आपको प्रोवाइड किया जाएगा, पूरा-पूरा, उसमें आपको कोई कमी महसूस नहीं होगी, बट आपको यह भी बताना जिरूरी है, कि ORVM की visibility कैसी है, बाहर well-placed, well-sized, वहां मुझे किस दिरा की कोई दिकत नहीं आती Safety, Safety में आपको 6 airbags भी offer किये जाते हैं, Hill Start, Vehicle Stability Management, Electronic Stability Control, और उसके साथ-साथ आपको ABS-EVD तो है ही, तो यह चीज़े जो है, इस गाड़ी को और special भी बना देती है, और थोड़ा और जादा safe भी, I personally wanted कि अगर इस गाड़ी की safety rating थोड़ी जादा होती, of course, किसे नहीं Comfort, comfort wise आपको left side पे तो armrest पैड़ी मिल जाती है, right side पे है, वो भी आपको padded मिलती है, लेकिन सिर्फ टॉप model बाकियों में आपको थोड़ी प्लास्टिकी मिलेगी, वो भी थोड़ी padded होती, middle variants पैड़ी होती, तो जादा अच्सा लगता, but comfortable seats वो है, वो बहुत बढ़िया ह है, because इसमें आप long fries में थखने नहीं है, padding बहुत soft है, seats की जो cushioning है, वो भी आपको definitely पसंद आएगी, because quality बहुत अच्छी यूज की गई है, इसके सारे material में, soft touch materials में, तो उसका definitely added benefit यहां पर है, क्योंकि Hyundai Company ने ना, quality में किसी तरह को compromise नहीं किया, आपको सब कुछ top notch मिलेगा, अब आप लोग सोच रहे होंगे, कि इस गाड़ी में, माइलेज कितनी मिल जाती है, वो बहुत important है, डीजल वीरियन ले रहे हो, माइलेज की वज़े से आप कही ना कि consider कर रहे है, तो माइलेज में, वैसे तो company तो काफी अच्छा कासा 22 का claim करती है, but अगर cities की बात करें, त आपको कभी-कभी मिल जाती है, प्लस क्रूज अगर आप इसका यूज कर रहे हो, तो बहुत ही बड़िया तरीके से, अप क्रूजिंग स्पीड में जाते हुए, आपको एक बड़िया माइलेज हमेशा ओफर करेंगी, ये ये यूंडेय वेन्यो पेसलिफ्ट, डीजल वेर जिसका डिटेल ड्राइवर भी हमने अभी अपके साथ शेयर किया, ओमीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, यहां तक देखी लिया, तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर दे, और उसके साथ-साथ नीचे कमेंट करके बताए कि हूंडेय वेन्यो का फेवर फीचर भी, मैं मिलूँगा आप से गली वीडियो में, अंटिल देन, ड्राइव सेफ और टेक केर, बाई बाई